हेलो दोस्तों, नमस्ते। कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, फिर से एक नया वीडियो में आप सभी का स्वागत है roshni family vlogs channel में। तो अभी दोपहर के टाइम है दोस्तों, अभी लिपाई पोताई के साथ आप लोगों से मैं शुरू कर रही हूँ आज की ब्लॉग। तो यहाँ पर बच्चे खेल रहे थे और मैं यहाँ मिट्टी लेने के लिए आई थी छबाई करने के लिए। तो थोड़ा सा छबाई भी करेंगे और थोड़ा मिट्टी और गोबर मिला करके लिपाई भी कर देंगे। तो यहाँ पर ना कल रो, रोशनी अपने से लिपाई की हुई थी तो थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है क्योंकि बच्चे लोग लिपाई करते हैं तो वो लोग नहीं जानते हैं। तो जैसे तैसे करके लिपाई की थी तो अभी मैं अच्छे से लिपाई कर दूँगी। तो मिट्टी से ही वो लिपाई की थी, पूरा छबाई नहीं की थी, मतलब मिट्टी से लिप दी थी। तो अच्छा तो लग रहा था, लेकिन जहाँ तहाँ लिपाई की है, एक किनारे से नहीं की है, इसलिए थोड़ा ठीक नहीं दिखाई दे रहा है। तो मैं अभी उबड़ खाबड़ जहाँ पर है वहाँ पर हम मिट्टी से छपाई कर देंगे और उसके बाद हम गोबर मिट्टी दोनों मिला करके लिपाई कर देंगे। आजकल तो ऐसे मिट्टी नहीं मिलानी चाहिए क्योंकि आजकल धूल उड़ती है बहुत ज़्यादा, लेकिन गोबर ज़्यादा नहीं था, थोड़ा सा था, तो हम उसी में मिक्स करके हम लिपाई करेंगे। तो चलिए पूरा वीडियो पर बने रहिएगा, आज का वीडियो अच्छा लगेगा क्योंकि आप लोग लंबा वीडियो देखना चाहते हैं लिपाई पोताई की। तो आज मैं थोड़ा ज़्यादा ही शूट की हूँ लिपाई पोताई करने वाला वीडियो। और आज मैं सुबह से कोई वीडियो शूट वगैरह नहीं की हूँ क्योंकि सुबह में उठे थे, उसके बाद हम मोबाइल मेरा चार्ज नहीं था तो हम चढ़ा दिए थे। फिर अपने घर के काम जो साफ़ सफाई होता है ना सभी कर लिए थे। फिर बच्चों को स्कूल भेज दिए थे। आज शनिवार का दिन है और जस्ट आज ही का वीडियो है। तो सुबह में तो जल्दी जल्दी खाना पीना बना दिए, बच्चों को स्कूल भेज दिए। उसके बाद होटल के काम आज हमें जल्दी करना था तो जल्दी में भी हम लोग थे तो सारे काम निपटा लिए थे। और आज हम आ, सारे काम निपटाने के बाद मैं लगी हूँ लिपाई छपाई में। दोपहर के टाइम है इस टाइम, तो होटल वोटल सब खुल गई थी, बच्चे स्कूल से आ गए थे, सभी खेल रहे हैं और हम भी अपने काम पर लग गए हैं। तो यहाँ पर हम जितने छपाई की काम करनी थी वो कर लिए हैं। उसके बाद हम अभी लिपाई कर रहे हैं। तो मिट्टी और गोबर दोनों मिला लिए हैं थोड़ा थोड़ा करके, उसके बाद लिपाई कर रहे हैं। गोबर ज़्यादा नहीं था, कल छपाई हो रही थी हमारी, कल परसों छपाई करने के लिए हम गोबर लेकर के आए थे, नहीं वो तो ख़त्म हो गया था, लेकिन कल हम देखे थे रोड में तो <clears throat> Rohini से बोले थे कि उठा के ले आओ बेटा, तो वो ले कर के आई थी, तो वही गोबर बचा था, तो उसी में हम थोड़ा मिट्टी मिक्स कर दिए हैं और लिपाई छपाई करने लगे हैं। तो आज की वीडियो कैसी लगी है बताइएगा आप लोग ज़रूर कमेंट में। तो अभी जल्दी से लिपाई पुताई करेंगे, उसके बाद नहा धो लेंगे क्योंकि शाम के टाइम में नहाओ ना तो अच्छा लगता है, ऐसे सुबह के टाइम में नहाएंगे ना तो फिर से गर्मी लगती है, दिन भर में वही हाल हो जाते हैं, इसलिए सुबह के टाइम में नहीं नहीं नहा पाए। और दिन में सुबह के टाइम में ज़्यादातर हमारा काम रहता है तो उसकी वजह से तो फिर भी काम मतलब काम की वजह से नहाने धोने की तो टाइम नहीं मिलती है। तो शाम के टाइम ही थोड़ा सा टाइम मिलता है मुझे, जब सिलाई उलाई नहीं करो तो फिर थोड़ा टाइम रहता है तो उसी टाइम हम नहा धो लेते हैं। तभी पूरा लिपाई करेंगे, अंदर की नहीं लिपाई कर रहे हैं। अभी आप लोग को दिख रहा होगा अंदर के दरवाजे में अंधेरा सा छा गया है, क्योंकि लाइट कट गई थी इस टाइम तो अंधेरा लग रहा था। तो अंदर की झाड़ू उड़ू तो लग गई है, लेकिन चूल्हा के पास लिपाई नहीं की है। उसको शाम को जब हम चूल्हा जलाएंगे ना उस टाइम हम छबाई कर लेंगे, मतलब लिपाई कर देंगे, चूल्हा वूल्हा साफ़ सफाई कर देंगे। बर्तन धो रही थी चांदनी और मैं लिपाई कर रही थी। अभी मैं लीपूँगी, उसके बाद मैं थोड़ा सा नहा लूँगी, क्योंकि मेरा नाइटी भी आप लोग को गंदा दिख रहा होगा, क्योंकि मैं आज बहुत ज़्यादा इधर उधर बैठ दी थी। और जब मिट्टी से लिपाई होती है ना तो फिर बैठ जाओ पिंडा उंडा में, फिर भी कलर आ जाता है कपड़े पर, तो इसलिए गंदा दिख रहा है पूरा। तो अभी मैं पहले तो लिपाई कर दूँगी और उसके बाद नहा धो लूँगी। और बच्चे लोग आए थे स्कूल से, उसके बाद खेल रहे थे बाहर में। रोहन को थोड़ा देरी के लिए मैं सुला दी थी, फिर ये भी उठ जाता है कुछ देरी के बाद। तो बच्चे आते हैं स्कूल से, उसके बाद खाना वाना खाते हैं, थोड़ा देरी खेलते हैं। लोगों को मैं डांटती हूँ कि थोड़ा देरी सोया करो, नींद नींद मतलब थोड़ा देरी नींद आ जाओ, लेकिन ये लोग सुनते नहीं हैं, खेलते रहते हैं। बच्चे लोग तो खेलने में ही बिजी रहते हैं। और ऐसे आजकल धूप का दिन है तो थोड़ा सो जाने के लिए बोलते हैं तो सोते नहीं हैं। तो फ्रेंड्स अभी आप लोग पूरा वीडियो पर बने रहिएगा, इसी तरह से प्यार सपोर्ट देते रहिएगा, आगे बढ़ाने की कोशिश करते रहिएगा। और मेरा वीडियो पसंद आता होगा तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अपने दोस्तों के साथ कमेंट करिए, अपने परिवार में, अपने सहेली, अपने दोस्त सभी के पास मतलब शेयर कीजिए, ताकि मुझे भी हेल्प मिले आप लोगों से। और आप लोग बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, क्योंकि थोड़ा सा भी कमेंट सॉरी थोड़ा सा भी टाइम निकाल करके आ जाते हैं मेरे वीडियो में, वही मेरे लिए काफ़ी है। और थोड़ा सा कमेंट भी कर दिया कीजिए, लाइक कर दीजिए। और बहुत सारे दीदी है ना हमारा रोज़ बने रहते हैं, और उन दीदी लोगों के लिए दिल से शुक्रिया और धन्यवाद। जो नए हैं पुराने हैं सभी को दिल से धन्यवाद और शुक्रिया दोस्तों, क्योंकि आप लोग मुझे रोज़ दिन सपोर्ट करते हैं, रोज़ दिन देखते हैं मेरे वीडियो को, कमेंट करते हैं, मुझे भी अच्छा लगता है पढ़ करके। जब मैं वॉइस ओवर करने बैठी हूँ ना तब बच्चे बहुत ज़्यादा हल्ला कर रहे हैं, उनकी वजह से क्या कुछ मुंह से निकल जा रहा है, कुछ कुछ मतलब को कुछ बोलने वाले रहते हैं तो कुछ और निकल जाता है मुंह से, तो थोड़ा मतलब इग्नोर कीजिएगा। क्या हुआ अब हम कैसे जाने।
तो फ्रेंड्स चलिए बने रहिए पूरा वीडियो पर। बच्चे लोग हल्ला गुल्ला करके तो मुझे भी थोड़ा परेशान करते हैं। मैं भी सोचती हूँ कि लोग के स्कूल से आने से पहले ही मतलब एडिटिंग कर लूँ, लेकिन हो नहीं पाता है क्योंकि बच्चे लोग जब चले जाते हैं उसके बाद मैं घर के काम जम के करती हूँ और वीडियो भी शूट नहीं हो पाता है। तो शूट करके फिर तुरंत ही एडिटिंग भी करना पड़ता है, उसके वजह से दिक्कत हो जाता है। तो मैं कोशिश करती रहती हूँ कि पहले ही मैं वीडियो शूट कर लूँ ताकि एडिटिंग करने के लिए आसान होगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है कभी-कभी क्योंकि शूट करने वाले कोई रहते हैं ना हेल्प करने के लिए तो अच्छा होता है। अकेले हो जाते हैं, काम भी करो फिर कैमरा भी इधर उधर करो तो उससे नहीं बनता है, तो इसलिए और जल्दी में भी रहते हैं कहीं कभी-कभी तो उसके वजह से तो और भी नहीं हो पाता है। तो कोई बात नहीं, किसी तरह तो करना पड़ेगा ही। तो आप लोग जो कमेंट करते हैं और बहुत से फ्रेंड्स हैं ना, हमें बहुत ज़्यादा आशीर्वाद प्यार देते रहते हैं और पढ़ करके मुझे अच्छा भी लगता है, तो इसलिए आप लोग थोड़ा बहुत कमेंट किया कीजिए। और एक दीदी बोल रहे थे कि आप बच्ची को ही लिपाई करवाई, आप नहीं लिपी, तो मैं भी लिपाई कर रही थी और चांदनी भी। और अभी से ही सीखते हैं हमारे बच्चे, मतलब बड़े हो करके उन लोग को सीखना ना पड़े, छोटे से ही सीखते हैं। जब छोटे रहते हैं ना तो उसी टाइम से सीखना शुरू कर देते हैं। तो ऐसा मत सोचिए कि मैं बच्चों को काम करवाती हूँ और मैं नहीं करती हूँ। दोनों जन हम लोग लिपाई कर रहे थे और आप लोग देखे भी होंगे और मैं बताई भी थी कम वीडियो में, लेकिन आप पता नहीं सुने कि नहीं। तो कमेंट में बोले थे कि बच्चों को मतलब बच्चों से इतना सारा लिपाई करवाई, ऐसे बोल रहे थे, तो ऐसा बात नहीं है। मैं, हम और चांदनी, रोहनी, रोशनी सभी लगे थे, हम तो बताए भी थे। पूरा आंगन की लिपाई हो गई है। यहाँ पर हम थोड़ा सा जो सफ़ेद वाला डेगची दिख रहा होगा वहाँ पर हम थोड़ा सा जो मसाले बचे थे, जब हम लोग उधर बाहर के लिए मसाला बनाए थे तो वो बच गया था थोड़ा सा, तो उसको यहाँ पर हम डाले हैं। तो वहीं पर अभी हमको थोड़ा सा मिट्टी डालना पड़ेगा, फिर पूरा लिपाई करेंगे। तो बस ख़त्म ही होने वाला है। आज का वीडियो थोड़ा लंबा था, लिपाई पुताई वाला। सुबह की जो रेसिपी थी वो नहीं दिखा पाए, झाड़ू उड़ू कुछ नहीं दिखा पाए, तो माफ़ कीजिएगा, कभी-कभी ऐसा ही हो जाता है। आज तो मैं सोची थी कि वीडियो ही नहीं शूट कर पाऊँगी, लेकिन कर ली हूँ थोड़ा सा, क्योंकि मुझे भी नहीं अच्छा लगता है कि आप लोग को थोड़ा सा भी वीडियो हम नहीं डालते हैं ना तो फिर चैन नहीं लगता है, इसलिए थोड़ा ना थोड़ा सा डाल ही देते हैं। और आप लोग को भी अच्छा नहीं लग रहा होगा क्योंकि रोज़ दिन आदत सी बन जाती है। तो वही बात है, हमको भी थोड़ा सा भी वीडियो नहीं डालते हैं ना तो फिर अच्छा नहीं लगता है। तो हम थोड़ा सा शूट कर लिए हैं। आज होटल की भी लिपाई हुई थी लेकिन उसको नहीं दिखा पाए क्योंकि सुबह में रोहन के पापा बोल रहे थे कि जल्दी से लिपाई कर दो, आज जल्दी ही काम करना शुरू है, करना है। तो जल्दी से खाना वाना बनाए थे, बच्चों को स्कूल भेजे, उसके बाद हम फटाक से लिपाई कर दिए थे होटल की, लेकिन वहाँ शूट वूट नहीं कर पाए थे वीडियो। और उसके बाद जो होटल के आलू छीलना, छोले वगैरह बनाना, ये सब करने के बाद फिर लगे हैं इस आंगन की लिपाई करने के लिए। तो यहाँ पर भी रोशनी थोड़ा इधर उधर लिपाई की थी तो वहाँ पर हमको मिट्टी लगाना पड़ा। उसके बाद ही हम गोबर से लिपाई कर रहे हैं। तो यहाँ पर भी थोड़ा मिट्टी लगा दिए हैं, लाल लाल सा दिख रहा था होगा। और उसके बाद गोबर से लिपाई कर दिए हैं। फिर आ गए हैं जहाँ पर हम घोल बनाए थे उसको धोने के लिए। और आप लोग बोलोगे कि किसी भी बर्तन में आप गोबर कर देते हो तो हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि गोबर को हमारे यहाँ पूजा भी करते हैं, इसको शुद्ध मानते हैं, तो हम वैसा नहीं सोचते हैं। और इसको हम जब यूज करते हैं ना, उसके बाद अच्छे से धो मांज करके रख देते हैं, तो कोई इसमें ख़राब वाला बात नहीं है। तो जो नहीं जानते हैं तो उनके लिए तो लगेगा कि सब चीज़ में गंदा करती है, लेकिन ऐसा बात नहीं है। हम लोग गोबर को अच्छा मानते हैं, मतलब शुद्ध मानते हैं। कोई भी पूजा वगैरह होता है तो उसमें गोबर से ही लिपाई की जाती है। और यहाँ पर हम नहा धो करके कपड़े घाट दिए, फिर उसके बाद यहाँ पर बैठे थे, बच्चे भी खेल रहे हैं। और दोपहर के टाइम हो गए हैं, उतना शाम तो नहीं हुआ है, अभी तक शाम नहीं हुआ था, बस बच्चे लोग खेल रहे हैं, हम भी साथ में बैठे हैं। और देखिए यहाँ पर बाबू, छोटा बाबू रहा है बजा बजा करके डिब्बा से। तो आज की लिपाई पोताई कैसी लगी बताइएगा कमेंट में ज़रूर। और फ्रेंड्स इसी तरह से मैं वीडियो लेकर के आती हूँ, तो अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आता हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और कमेंट तो ज़रूर कीजिएगा, मैं बार बार बोलती हूँ कमेंट ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि कमेंट पढ़ करके अच्छा लगता है, कुछ दिमाग भी हमें मिलता है। तो यहाँ पर मैं बैठी थी, बाल उल भी नहीं सूखा है, अभी मैं नहा धो कर बैठी।